मौजूदा दिन। सफ़ेद महल के बाहर रुकी उमर की गाड़ी से वो दोनों बाहर आए। हाले ने स्याह घुटनों तक आती कमीज़ के साथ स्याह ही बड़े पांचों वाला ट्राउज़र पहन रखा था। उमर उसी सुरमई ट्रैक सूट में मलबूस था। हाले ने गर्दन ऊँची करके उस इमारत को देखा। कितनी बार उसके बाबा ने उसे यहाँ लाने की कोशिश की थी, कितनी बार उसने याद करना चाहा, गिनना चाहा, लेकिन अब कोई फ़ायदा नहीं था। वो बस गुलाबी गीली आँखों से उस इमारत को देखती रही। अंदर चलें? उमर के नरमी से कहने पर उसने रुख मोड़ा और फिर गायब दिमागी से उसके साथ चलने लगी। वो जगह जगह रुक जाता, चौकीदार से लेकर गुजरते भागते दौड़ते बच्चे, उनको स्कूल के लिए तैयार करने वाली उनकी आया, हर एक ठहर कर उससे बात करता था। वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर जवाब देता, झुक कर बच्चों के गाल चूमता। हाले ने नोट किया था उसे वहाँ हर गुजरते बच्चे और बड़ों ने उमर कहकर पुकारा था। ना कोई साबका ना लाहका, वो सब के लिए बस उमर था। वो उमर की मुईद में राहदारियाँ पार करती आगे चलती जा रही थी। वो हर एक से उसका तारुफ करवाता जाता, ये हाले सुल्तान मेराज बाबा की बेटी। ये तारुफ सुनकर उसने हर बच्चे बड़े की आँखों में अपने लिए अकीदत देखी थी। वो उसे मोहब्बत से तक रहे थे, उससे दोबारा आने का कह रहे थे। वो बस सर हिला रही थी, कहने को कुछ था ही नहीं। दूर कहीं से बच्चों के कुरान पढ़ने की आवाज़ें आ रही थीं। उमर के कदम उस आवाज़ के पीछे थे। वो उन रास्तों से वाकिफ़ था। यहाँ आकर उसके चेहरे पे सुकून था, इत्मीनान था। अब वो दोनों बड़े से हॉल के दरवाजे पे खड़े थे। सफ़ेद सतूनों से खड़ा हॉल किसी मस्जिद की तरह था। नीचे मोटे मोटे कारपेट बिछे थे। बच्चियाँ दुपट्टे ओढ़े और बच्चे सर पे जालीदार टोपी पहने सबक पढ़ रहे थे। हाले को बेख्तियार उस माहौल से रोब सा आने लगा। उमर को देखकर उन सबने मुश्तरका सलाम किया। वो उन सब के सामने ज़रा सी ऊँची बनी जगह पे जा बैठा। जालीदार टोपी अब उसके सर पे थी। हाले को अब अंदाज़ा हुआ था कि वो यहाँ कुरान पढ़ाता है। अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़। उसने अपनी खूबसूरत आवाज़ में आयत सुनाई। आज हम इस आयत पे तदब्बुर करेंगे। वो बच्चों को देखते हुए कह रहा था। फिर उसकी नज़र हाले पे पड़ी। वो गुमसुम से उसे देख रही थी। दुपट्टा ढुलका हुआ था। उमर ने हाथ के इशारे से उसे दुपट्टा सर पे लेने को कहा तो वो गड़बड़ाई और फ़ौरन से दुपट्टे को सर पे अच्छे से ओढ़ लिया। वो दोबारा बच्चों की जानिब मुतवज्जे हो चुका था। हॉल में बैठे बच्चों में चौदह पंद्रह साल के बच्चों से लेकर कोई तीन चार साल के बच्चे भी थे। वो उस तदब्बुर को नहीं समझ सकते थे। फिर उमर ने उन्हें क्यों बिठा रखा था? वो बोल रहा था, सुना रहा था, सुना रहा था और हाले मिसमराइज होकर उसे सुन रही थी। ये उमर कितना मुख्तलिफ था, ये कौन था? वो काफ़ी देर तक बोलता रहा। बच्चे अपनी कॉपियों में अहम नकात नोट करते रहे और फिर वो नीचे उतर आया। हाले की तरह आते हुए वो मुस्कुरा रहा था। उसके करीब पहुंचकर उसने तमाम बच्चों को अपनी जानिब मुतवज्जे किया। इनसे मिलो, ये हाले सुल्तान है, मेराज बाबा की बेटी। और उमर की बीवी बच्चों में से किसी ने लुकमा दिया।
तो वो हंस पड़ा। हाले उसको हंसते हुए देखती रही। बच्चे अब इश्तियाक से उससे कुछ पूछ रहे थे, कुछ बता रहे थे। वो उनको मुस्कुरा कर जवाब देती रही। मजमा छूट गया, बच्चे अपने अपने स्कूल को तैयार होने चले गए। बस एक बच्ची थी जो उमर की टांगों से लिपटी तो हटी नहीं। वो चार साला उम्मे रुबाब थी। उसकी ज़िद थी कि वो उमर के साथ रहेगी। हाले मुस्कुराते हुए उमर को उस बच्ची के लाड उठाते देखती रही। ये अलग दुनिया थी। हाले का दिल चाहा था वो यहीं रह जाए। ये बच्चे उनके मासूम सवाल जवाब, उनके चेहरों का इश्तियाक यूँ लगता था वो हाले को पहले से जानते हैं, पहचानते हैं, वो उनके लिए नई नहीं थी। हेमन को चचा के कब्ज़े से आज़ाद करवाने का अज़म दिल में पुख्ता सा हो गया। थोड़ी देर बाद वो दोनों बाहर निकल आए। बच्चे अब यूनिफॉर्म पहने साथ वाली बिल्डिंग की जानिब दौड़े लगा रहे थे। कुछ उजलत में थे, कुछ बेजार और कुछ पेट पकड़े ड्रामे करते नजर आ रहे थे। उमर कोई एक सौ दफ़ा रुका था और एक एक बच्चे से बात की थी, सवाल जवाब किए थे और उनके कान में कुछ कहा था कि वो खिलखिला देते। वहाँ इतने छोटे छोटे बच्चे बैठे थे, उनको तो तदब्बुर का मतलब भी नहीं पता होगा। तुमने उन्हें क्यों बिठा रखा था? वो उसके साथ चलते हुए पूछ रही थी। वो बच्चे हैं लेकिन कुछ सालों में बड़े हो जाएंगे, अगर तब एकदम से उनको तदब्बुर की क्लास में बिठा दूंगा तो उनको बोझ लगेगा। मैं उन्हें आदी बना रहा हूँ, कुरान पे गौर फ़िक्र करने की आदत बचपन से होनी चाहिए। उमर ने सादगी से जवाब दिया। तुमने वहाँ मुझे अपनी बीवी क्यों नहीं बताया? पथरीली रविश पे चलते हुए हाले ने उससे दोबारा सवाल पूछा था। उमर ने कंधे उचकाए। मैं आपको अनकंफर्टेबल नहीं करना चाहता। वैसे भी आप इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहती हैं तो इसका बार बार तज़किरा मुझे मुनासिब नहीं लगता। एक लम्हे को, बस एक लम्हे को हाले का दिल डूब कर उभरा था, लेकिन फिर अगले ही लम्हे सब सामने से पैर पैर चलते हुए बच्चे को उठाते हुए उमर को देखा तो उसने तलखी से सर झटका। मेरा फ़ैसला सही है, उमर मेरे साथ रहोगे तो अधूरी ज़िंदगी गुजारनी पड़ेगी। उसके लहजे में कुछ था कि उमर चौंक सा गया और फिर अगले ही लम्हे वो उसकी बात का मतलब समझ गया था। बच्चे को आया के हवाले करते हुए वो हाले की तरफ आ रुका। औलाद, इज़्ज़त और माल, ये तीन चीज़ें हैं जिस पे अल्लाह ने किसी इंसान को ज़रा सा भी इख्तियार नहीं दिया। ये अल्लाह के हाथ में है। इसका फैस इसका फ़ैसला वो उसके करीब खड़ा कह रहा था। हाले उसको सुनने गई। अगर ये फ़ैसला इंसानों के हाथ में होते तो हर दूसरा इंसान बेऔलाद और हर तीसरा इंसान बेइज्जत बरहना और हर एक इंसान मुफलिस नादिर होता। जिन बातों को सोचकर आप ख़ुद को हलकान कर रही हैं, मेरे ज़हन में ऐसा ख्याल भी नहीं आया। शादी में औलाद के अलावा भी बहुत कुछ होता है। वो नरमी और सादगी से कहकर आगे बढ़ गया। हाले जैसे लाजवाब हो गई थी, कहने को कुछ रहा ही नहीं था। वैसे अगर मेरे यहाँ औलाद ना हुई तो मैं अपने जैसा हसीन डिम्पल वाला और गोरे रंग वाला बच्चा एडॉप्ट कर लूँगा। वो अपनी जगह से बोला। उनके दरमियान ज़्यादा फासला नहीं था। हाले ने सर झटका। आह, ये सेल्फ ऑब्सेस्ड आदमी। लेकिन अगले ही लम्हे वो रुकी, आंखें मशकूक अंदाज में सुकड़ी और उसने एक झटके से गर्दन उठाकर उसे देखा। वो सामने खड़ा था, मुस्कुराता हुआ हशाश बशाश।
तुम ऐसे नहीं हो, वो शौकी अंदाज में कहती आगे बढ़ने लगी। कैसा? दो डिम्पल वाला गोरा या हसीन? तुमने कहा था तुमने फटे हुए जूते पहने हैं, पुरानी सिलाई करवाई हुई शर्ट्स पहनी है। वो बोलती हुई आगे आ रही थी और उमर का चेहरा तारीक पड़ा था। तुम महंगे परफ्यूम्स और अच्छे खाने को ना करके आगे चले जाते थे। सेल्फ ऑब्सेस्ड आदमी ऐसा नहीं होता। वो उसके बिल्कुल सामने आकर रुकी। वो ऊंचा था, उसे गर्दन उठाकर देखना पड़ता था। अपनी तारीफ वो इंसान करता था जो एहसास कमतरी का शिकार हो या फिर वो किसी को यकीन दिलाना चाहता हो कि वो ऐसा है। वो अदाकारी करना चाहता हो, ख़ुद को और दूसरे को बावर कराना चाहता हो कि वो अच्छा है, वो ऐसा है, वो वैसा है। वो उसकी आंखों में देखते हुए कह रही थी और उमर के मुंह पे जैसे किसी ने खोलता हुआ तेल डाल दिया हो। तुम एहसास कमतरी का शिकार हरगिज़ नहीं हो। दो लोग होते हैं जो किसी को यकीन दिलाना चाहते हैं कि वो ऐसे हैं। एक जिन्हें ख़ुद पे शक होता है या फिर किसी दूसरे इंसान की नज़र इल्तफ़ात का शौक़, और दूसरे उमर ने सांस भी रोक लिया, हर शय थम गई। गिल्टी इंसान। गिल्टी इंसान सबको यकीन दिलाना चाहता होता है कि वो ऐसा है, वो खुश है, ठीक है, मजाक कर रहा है, हंस बोल रहा है। ओ मेरे खुदाया, उमर तुम गिल्टी हो? वो मारे शौक के जैसे बोल ही नहीं पा रही थी। तुम्हें किस बात का गिल्ट है? आपको मेरी ज़ात पे तबसरा करने के अलावा कोई काम नहीं है? मुझे अपने बारे में बात करना नहीं पसंद। चलें, वो नागवारी से कह रहा था। तुम क्यों गिल्टी हो उमर, क्या हुआ है? हाले ने जैसे उसको सुना ही नहीं। अब के उमर मुड़ा, उसके तासुरात में सख्ती थी, मुट्ठी भेंज रखी थी। मैं अगर उस दिन आपके चक्कर में जज साहब को छोड़कर नहीं आता तो वो ना मरते। वो बेबसी भरी खुफकी से बोला, मेरी वजह से आप लैल हसन और सारा हेवन सफ़र कर रहा है। मुझे लगता है मैं ज़िम्मेदार हूँ। कोई कुछ कहता नहीं, लेकिन जब जब मैं आप सबको उदास या मुसीबत में देखता हूँ, मेरा गिल्ट मज़ीद गहरा हो जाता है। मैं ज़िम्मेदार हूँ। उसने एक एक लफ्ज़ पे ज़ोर दिया। आपके बाप की मौत, आपके अगवा, आपके ज़िल्लत और हेवन के बच्चों को एक बार फिर यतीम करने का ज़िम्मेदार उमर है। वो एक हादसा था उमर। हाले के लब बेयकीनी से फड़फड़ाए। उमर गिल्टी था? ओ प्लीज़, उमर ने बेजारी से उसे टोका। मैं कोई दस साल का बच्चा नहीं हूँ जिसे आप दिलासा दे रही हैं। मैं जानता हूँ सब मेरी वजह से हुआ है। मैं ज़िम्मेदार हूँ और जिस जिसने ये सब किया है, I am going to make them pay. वो सर्द आवाज़ में कहकर चला गया। हाले ने अब भी बेयकीन थी। क्या उमर भी गिल्टी हो सकता है? क्या उमर के साथ भी मसाइल हो सकते हैं? बेयकीनी सी बेयकीनी थी। हाले को यूनिवर्सिटी ड्रॉप करने के बाद वो ऑफिस चला आया था, लेकिन यहाँ आकर उसे पता चला था कि शम्स ऑफिस में नहीं है। उसे हैरत हुई थी। उसे शम्स का ऑफिस भी चेक करना था, लेकिन वो इतनी जल्दी मौका दे देगा ये उसने सोचा नहीं था। वो फाइल्स में सर दिए काम में गर्क था जब उसे कुछ आवाज़ें सुनाई थी। उसने गौर करना चाहा और फिर अंदाज़ा हुआ कि वो सफ़ीर की आवाज़ थी। स्टैंड पे अपना कोट उठाते वो बाहर निकल आया। सफ़ीर का ऑफिस उसके ऑफिस के साथ ही था। दरवाज़ा हल्का सा खुला होने के बाइस आवाज़ों का रास्ता क्लियर था। उसने करीब आकर दरवाज़ा धकेला तो खुलता ही चला गया। अंदर सफ़ीर था और उसकी हालत ऐसी थी कि एक पल को उमर थम सा गया, लेकिन अगले ही लम्हे उसके पुलिस वाले दिमाग ने सारी सूरत हाल डी कोड कर ली। सफ़ीर पागलों की तरह लग रहा था। उसकी आंखें गुलाबी थी, टांगें इज़्तिराबी कैफियत में झल्ला रहा था। वो अपनी पावर चेयर छोड़ कर कोने में रखे सोफे पे बैठा था। बालों को हाथों में जकड़े वो जैसे किसी शय का तलबगार था और क्या उमर को जानने की ज़रूरत थी वो क्या शय है। सफ़ीर ने उमर को देखा, वो उठकर उसके पास आया। उसने उमर को धिक्का देना चाहा, लेकिन ये नहीं हो सका। उसके जिस्म में तवानाई नहीं थी। उसके हाथ जिस्म कांप रहे थे, उसकी आंखें जैसे बहने वाली थी। दफ़ा हो जाओ जहन्नुम में, जाओ। वो लफ्ज़ तोड़ तोड़ कर कह रहा था, मैं मार दूंगा, जाओ जहन्नुम में, जाओ। उसने एक बार फिर अपने दोनों हाथों से उमर को धिक्का देना चाहा, अब के वो गिर गया, उसकी टांगें उसका बोझ नहीं सह सकीं। उमर ने उसे गिरे रहने दिया और इंटरकॉम तक गया। हाँ ज़हीर, बात सुनो गौर से। अजमल चचा जो बैक डोर पे ड्यूटी देता है उसके पास जाओ और कहो सफ़ेद मोती यानी ड्रग्स, सफ़ेद मोती दे दे। आगे से कुछ बोला गया। टर टर करेगा, बोल देना साहब ने कहा है, वरना वो खुद नीचे आ रहे हैं। हाँ जल्दी पहुंचो, उसने हुक्म सादिर किया और सफ़ीर तक पलट आया। सफ़ीर के जिस्म में अब जैसे कोई जान बाकी नहीं रही थी। वो बिन आब मछली की तरह तड़प रहा था। उमर लब भेजे उसे उठाने लगा। वो खुद को छुड़वा रहा था, उमर के हाथ दूर हटा रहा था, जब उमर ने एक ज़ोरदार मुक्का सीधा उसके जबड़े पे दे मारा। सफ़ीर को सारी दुनिया घूमती महसूस हुई। उठो खामोशी से, तुम मेरे बाप नहीं हो जिसके नखरे बर्दाश्त करूँगा। सर्द सी सरगोशी करते हुए वो उसे दोबारा उठाने की कोशिश करने लगा। आपके सफ़ीर ने मुज़ाहमत नहीं की। उमर उसका बाजू कंधे पे डाले उसकी कमर में हाथ डालकर उसे सोफे तक लाया और फिर फेंकने के अंदाज में उसे सोफे पे डाल दिया। उसी लम्हे दरवाजे से एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। सफ़ीर को उस हालत में देखकर ज़रा सा शॉक्ड हुआ, लेकिन फिर आगे बढ़ाया। सर को क्या हुआ है? वो वाक़तन परेशान हुआ। साथ एक छोटा सा साशे उसकी जानिब बढ़ाया। उसमें सफ़ेद ज़र्रात कैद थे। कुछ नहीं हुआ, चलो निकलो। उमर ने उसको घुरका और हाँ, अगर तुम्हारे मुंह से भाप भी निकली तो खोपड़ी खोल दूंगा। बेजारी और सख्ती से कहकर लड़के को दफान होने का इशारा किया। बेचारा वर्कर उस इज्जत अफजाई की ताब ना लाते हुए बाहर निकल गया। उमर वापस मुड़ा, सोफे के सामने रखी शीशे की मेज़ पे उन ज़र्रात को फैला दिया, फिर चाबी से उनको पीस लिया। सफ़ीर बेचैनी से अपना सीना हाथ और कभी चेहरा मसल रहा था। साफ जाहिर था वो खुद को नोच लेना चाहता था, लेकिन सच शुक्र उसके असाब मजबूत थे। उमर ने उसको सीधा करके बिठाया और मेज़ की जानिब इशारा किया। सफ़ीर दीवानावार मेज़ पे झुका और नाक की मदद से उस सफ़ेद ज़र्रात को अंदर उतारता फिर सीधा हुआ। सुकून, सरूर, आह ये क्या था, ये कैसी दुनिया थी। यकदम उसे अपना आप हल्का लगने लगा हो। उसे।
हवा से भी हल्का। उमर नागवारी से उसे देखता रहा। कुछ भी हो, चाहे कुछ भी हो, वो उस टैलेंटेड आदमी और कौम के सरमाए को इस तरह ड्रग्स की नज़र होते नहीं देख सकता था। उसे न जाने क्यों सफ़ीर पे तरस सा आया। सफ़ीर अब खुद को पीछे सोफे पे डाले सरूर में था। वो एक अलग दुनिया में था जहाँ ना सोचे थी, ना हाले थी, ना शम्स था, ना उसका कातिल होने का गिल्ट। वो आज़ाद था, हल्का था, पुरसकून था। उसके नाक से खून की एक लकीर की सूरत निकल रहा था। ज़रा फासले पे खड़ा उमर हयात बस उसे देखे गया। सफ़ीर से जितनी नफ़रत सही वो उसे इस तरह ख़ुद को ज़ाया करते हुए नहीं देखना चाहता था। बाहर फैली धूप या सीत से इमारत की दीवारों पर गिरती रही खामोश लब सिए। सुल्तान होल्डिंग से चंद किलोमीटर दूर एक कॉन्फ्रेंस हॉल में आओ तो रोशनियों में तुम्हारी आंखें चुंधिया जाएं। डीआईजी शमशीर मेज़ के पार कुर्सी पे बैठा था। उसके बाएं तरफ एसपी वजाहत खान और दाएं तरफ शम्स सुल्तान बैठे थे। माइक्स की बहुतात, फ्लैश की रोशनी और कैमरों की खटाखट के दरमियान उन तीन नफूस के बोलने का इंतज़ार हर कोई कर रहा था। डीआईजी शमशीर ने गला खिंकार कर बात का आगाज़ किया। मेराज सुल्तान कत्ल केस पिछले दो तीन माह से पूरे मुल्क के लिए एक मामा और पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर सवालिया निशान रहा है। उसने कहना शुरू किया तो हर एक ने दम साध लिया। मेराज यूसुफ सुल्तान जिसे आप सब ने एक फरिश्ता, एक अजीम इंसान और इंसानियत का रहनुमा समझ रखा था, असल में हकीकत कुछ और है। हाले पेपर देकर अभी बाहर निकल रही थी जब किसी स्टूडेंट के मोबाइल से उभरती उस आवाज़ पे ठटक कर रुकी। सारे स्टूडेंट उसे अजीब नज़रों से देख रहे थे। यकदम हॉल में शोर सा मच गया। बदतमीज़ी, सवाल, अपने अल्फाज वापस लेने की बातें। शमशीर ने हाथ उठाकर उन्हें खामोश रहने का इशारा किया और कहना जारी रखा। दर हकीकत मेराज सुल्तान हेवन के नाम पे एक बहुत बड़ी ड्रग स्टॉक रखते थे। उनके ताल्लुकात मुल्क के नामी गिरामी मंशियात के स्मगलर और पुलिस के इश्तिहारी मुलजिम शेर अली, नदीम अली का भाई उर्फ बादशाह भाई के साथ थे। कॉलेज के कैंटीन में बर्गर खाते हसन के दोस्त ने जब यही वीडियो उसके आगे की तो उसका रंग सफ़ेद पड़ा। वो बेयकीनी से गर्दन नफ़ी में हिलाने लगा। आसपास बैठे तुलबा शेम शेम के नारे लगा रहे थे। हसन सुल्तान को लगा था उसका बाप आज मरा है। शम्स का सर झुका हुआ था। हॉल में पिन ड्रॉप साइलेंस फैल गया था। लोगों ने अपने सांस तक रोक रखे थे। मेराज सुल्तान असल में हेवन प्रोजेक्ट की आड़ में कोई और काम कर रहे थे। वो ड्रग्स की एक बहुत बड़ी स्टॉक जो कि शेर अली की स्मगल शुदा होती थी उसे अपने पास रखने और हेवन के बच्चों और हेवन अस्पताल के मरीज़ों को इंजेक्ट करते रहने में शामिल रहे हैं। चूँकि हेवन जाने वाली ट्रक्स और गाड़ियों को चेक नहीं किया जाता था, सो हमें कभी पता नहीं लग सका कि आज तक हेवन के अंदर क्या काले कारोबार हो रहे हैं। आज एक नामालूम शख्स की इतला पे।
जब हमने हेवन के गोदाम पे छापा मारा तो हमें वहाँ से ये सब मिला। उसने प्रोजेक्टर की जानिब इशारा किया। वहाँ हेवन के गोदाम की फुटेज दिखाई जाने लगी। गोदाम में चारों जानिब पुलिस एहलकार फैले हुए थे। आटे के छोटे छोटे थैले नुमा पैकेट से भरा हुआ गोदाम और हेवन में काम करने वाले लोग जो कि शौक और बौखलाए हुए लगते थे, उनके चेहरे गमज़दा थे, वो जैसे मारे बेबसी के कुछ कर ही नहीं पा रहे थे। सफ़ीर के ऑफिस में बैठे उमर हयात के चेहरे के सामने उसका मोबाइल था। उसके चेहरे पे कोई तासुर नहीं था। उसकी आंखें हर गुजरते लम्हे सुर्ख और ज़ख्मी होती जा रही थीं। ये उसका घर था, यहाँ की औरतें, बच्चे, लड़कियाँ उसका ख़ानदान थे। ये ड्रग किसी यतीम खाने से नहीं, उसके घर से निकल रही थी। वो खामोश तमाशाई की तरह सब देखता रहा। हाथ की मुट्ठी भींचती जा रही थी। दिल का कर्ब हर गुजरते लम्हे बढ़ रहा था। ये झूठ था, सफ़ेद कोरा झूठ। ये वीडियो उसके आज सुबह हेवन से निकलने के बाद की थी। वो कुछ नहीं कर सका क्योंकि वो जगह अब उसकी नहीं थी। स्क्रीन पे जमी उसकी नज़रों में कहर था। हॉल में बैठा शमशीर अब भी कह रहा था, मेराज सुल्तान के कत्ल का मामला भी हल हो चुका है। हमारी काबिल पुलिस ने अपनी जान की बाजी लगा कर दिन रात एक करके बिलाखिर मुजरिम को ढूंढ लिया है। उसने हॉल की एक जानिब इशारा किया। एहलकारों के नरगे में खड़ा एक आदमी, उसके मुंह पे स्याह कपड़ा चढ़ा था। शमशीर ने अब के दोबारा प्रोजेक्टर की जानिब इशारा किया। वहाँ एक वीडियो चलने लगी। वीडियो में मेराज सुल्तान के केस का इंचार्ज ऑफिसर नज़र आ रहा था और उसके सामने कमरे तफ्तीश में बैठा एक लंबे तड़ंगे कद वाला आदमी। ये वही आदमी था जिसने मेराज सुल्तान का कत्ल कबूल किया था। रफ़ीक वीडियो में वो कह रहा था, जी साहब, मैंने कत्ल किया है। मैं मेराज सुल्तान के अस्पताल वाले कमरे में अपने बंदों को लेकर घुसा था। डॉक्टर को मैंने धमकाया था। क्यों किया तुमने ऐसा? तुम्हारा क्या ताल्लुक था मेराज सुल्तान के साथ? सब सच बताओ, बिल्कुल सच। अफसर सख्ती से कह रहा था। रफ़ीक ने चेहरे पे आया पसीना साफ किया। उसके चेहरे पे ज़ख्म के निशान थे। वो घबराया हुआ लगता था। गाड़ी में बेटे हारून, शाहिद और नवाल बेगम यही वीडियो अपने टैब पे देख रहे थे। आज वो डिस्चार्ज हुआ था। एक बाजू पे प्लस्तर चढ़ा था। चेहरे पे ज़ख्म के निशान अब मुंदमिल हो रहे थे। स्क्रीन की नीली रोशनी उसके चेहरे की तारीकी को ख़त्म नहीं कर पा रही थी। यकदम उसके जहन में कुछ क्लिक हुआ। हाले, हाले कहाँ है? उसने नवाल को देखा। हारून बेटे, उन्होंने कुछ कहना चाहा लेकिन वो नहीं सुन रहा था। गाड़ी यूनिवर्सिटी की तरफ मोड़ो, उसने बेचैनी से हुक्म सादिर किया। सर, शाहिद सर ने मना, गार्ड ने कुछ कहना चाहा। खुदा की कसम अकबर, अगर तुमने अपने मुंह से एक लफ्ज़ और निकाला तो तुम्हारी मौत मेरे हाथों लिखी है। हारून ऐसी सख्ती, ऐसी कतियत से बोला कि लम्हे भर को नवाल भी खामोश हो गई। साहब, मुझे मॉल की सप्लाई करनी थी, आखिरी तारीख थी, लेकिन उस बुड्ढे की बेटी भाग गई थी। लेकिन धंधा तो धंधा है ना। ए, लंबी बात मत करो, काम की बात पे आओ। अफसर ने उसको झिड़का था। रफ़ीक ने हाथ उठाकर जैसे माफ़ी मांगी हो। मैंने मेराज सुल्तान से कहा माल उठवा कर दे दे, लेकिन उसको गुस्सा आ गया। उसने कहा आज उसकी बेटी गायब है और हमें माल की पड़ी है। साहब, अब अपनी भी गंदी ज़ुबान थी। मैंने बोला बेटी भी तेरे काले करतूतों की वजह से भागी है, तो उसको गुस्सा आ गया। उसने उठकर मेरे मुंह पे थप्पड़ मार दिया।
अपने फ्लैट में टीवी के आगे बैठी लैल की आंखों में नफरत थी। उसने अपने सामने रखा कॉफ़ी का मग उठाकर ज़ोर से टीवी पे दे मारा। कांच के टुकड़े सारे में फैल गए। झूठ बोलते हो तुम सब, मेरे बाबा ऐसे नहीं थे, झूठे हो तुम, वो हज़ियानी अंदाज में चिल्ला रही थी। अंदर से निशा उसकी पुकार पे भागती हुई बाहर आई थी और अब उसे संभाल रही थी। आंसू उसकी आंखों से लुढ़क लुढ़क कर गिर रहे थे। मेरे बाबा ऐसे नहीं थे, उसकी ज़ुबान से बस यही अल्फाज निकल रहे थे। बस फिर क्या था, मुझे भी गुस्सा आ गया और मैंने उसका गला दबा दिया। मेरा मकसद उसको जान से मारना नहीं था, मैं बस गुस्से में था। वीडियो बंद हो गई। हॉल में बैठे लोग शल और साकिन थे, कोई कुछ नहीं कहता था, कोई कुछ नहीं सुनता था। शमशीर कह रहा था, मेराज सुल्तान के बैंक अकाउंट के ट्रांजैक्शन से हमें बाकी सारे सबूत भी मिल गए हैं। मेराज सुल्तान के अकाउंट में कई बार शेर अली की जानिब से ख़तीर रकम डलवाई गई है। हेवन अस्पताल से भी एक बहुत बड़ी मिकदार में ड्रग्स का स्टॉक हमें मिला है। सारी तफसीलात और कागजात हम मीडिया को देने के लिए तैयार हैं, लेकिन आखिर में मैं आप सबसे यही बस यही कहूँगा कि मिराज सुल्तान वो नहीं थे जो हम सब ने समझ रखा था। उनकी वजह से कई जानें गई हैं। उन्होंने कई लोगों को ज़बरदस्ती इन कामों पे लगा रखा था। तमाम सबूत और गवाहियाँ इस जानिब इशारा करती हैं कि असल कातिल रफ़ीक है और मेराज सुल्तान बिलाखिर अपने स्याह अमाल नामों की वजह से अपने अंजाम को पहुँचे। पुलिस अपना काम कर चुकी है, अब अदालत के फैसले का इंतज़ार रहेगा। शमशीर बोलकर खामोश हुआ। माइक्स का रुख अब के रुख अब के शम्स के जानिब मोड़ दिया गया। स्याह टू पीस सूट में मलबूस शम्स खामोश सा था। रिपोर्टर अब उससे धड़ धड़ सवाल कर रहे थे। सर, आपने जो डॉक्यूमेंट्स मीडिया को दिए हैं उनके हिसाब से हेवन एक साल पहले आप ख़रीद चुके हैं, तो आपके पास क्या सबूत है कि ये स्टॉक मेराज सुल्तान का था, आपका नहीं? शम्स ने गहरी सांस दी, गला खिंकार कर गर्दन सीधी की। हेवन प्रोजेक्ट से मेरी वाबस्तगी बस मलकियत की हद तक थी। मेरे भाई की मौत के आखिरी दिन तक मेरा हेवन से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा और मेरे पास इस बात के सबूत हैं। उसने एक फ़ाइल उठाकर बुलंद की, लेकिन आज से हेवन का हर मामला मेरा मामला है। वो यूनिवर्सिटी के गेट के करीब थी जब कुछ तुलबा ने उसके गिर्द एक दायरा सा बना लिया। उनके चेहरों पर तज़हीक थी, बातों में इस्तेज़ा। वो हकारत से हाले को देख रहे थे। उसे लगा वो सांस नहीं ले सकेगी। ये नौजवान यूनी के बदनाम ज़माना तालिब इल्म थे। मैं आज हेवन के सारे पुराने स्टाफ को निकालने का हुक्म देता हूँ। मैं आज से हेवन के हर बच्चे का बाप हूँ। आज से हेवन मेराज सुल्तान से नहीं, मुझसे ताल्लुक़ रखेगा। वो मेरा एम्पायर होगा और मैं उसे बस अपने खुदा के लिए चलाऊँगा। मैं उसे उन बच्चों के लिए चलाऊँगा जिनका इस दुनिया में खुदा के अलावा कोई नहीं। मैं इस बददयानत स्टाफ के साथ काम नहीं कर सकता, ना ही मैं उस स्टाफ के उन स्याह मालों को माफ़ कर सकता हूँ। आज कितने सालों बाद उमर हयात को अपनी आंखें गीली होती महसूस हुई थी। सब कुछ हाथ से फिसल रहा था, भरभरी रेत की तरह। वो हेवन जिसे मेराज सुल्तान ने बस अल्लाह के लिए चलाया था, आज उसे हेवन के हवाले से उन पर कैसे कैसे इल्ज़ाम लग रहे थे। ये कैसा इंसाफ था, ये शर कैसी चीज़ थी, ये हसद किस तरह सगे रिश्तों को चाट रहा था।
उसका मोबाइल बज रहा था। हेवन की औरतों औरतें, बच्चे सब शायद उसे कॉल कर रहे थे। वो उनका उमर था, वो उनका हयात था, लेकिन उसके हाथ खाली थे। उस मज़बूत और बिकाऊ सिस्टम के आगे वो खाली हाथ और अकेला था। वो धीरे धीरे फर्श पे बैठता चला गया। ठंडा सफ़ेद मार्बल उसे अपनी हड्डियाँ जमती महसूस हुई। बाजू घुटनों के गिर्द लपेटे वो कोई डरा हुआ, हारा हुआ, खौफजदा बच्चा लग रहा था। और फिर कई आँसू एक साथ उसकी आँखों से निकल कर बेतौकीर हुए। मेरे जज साहब ऐसे नहीं थे, उसके लब होले से फड़फड़ाए। माइक्स और फ्लैश की चमकती रोशनियों में वो मकरूह शख्स अब भी बोल रहा था। मैं अपने भाई के तमाम अमाल की ज़िम्मेदारी लेता हूँ। मैं उनकी तरफ़ से अल्लाह और उसके रसूल से माफ़ी माँगता हूँ। मैं इस सिस्टम पुलिस और हमारी अदलिया से भी माफ़ी माँगता हूँ। मेरा भाई एक अजीम इंसान नहीं था, मैं आज कबूल करता हूँ। लाउंज में अपनी व्हील चेयर पर बैठे यूसुफ सुल्तान आँखों में बेपनाह दर्द लिए टीवी को देख रहे थे। उनकी आँखें भिल भिल आँसू बहा रही थीं। महरमा उनके पास बैठी उनका हाथ थपक रही थी। हसद तुम्हें खा गया शम्स, शर तुम पे गालिब आ गया। वो रोते हुए बोले थे, तुम एक बार फिर मांस नोचने वाले गद बन गए हो। तुम्हें खुदा गर्क करे, मेरा मेराज ऐसा नहीं था, तुम्हें अल्लाह गर्क करे। तुमने मेरे बेटे पे ऐसे इल्ज़ाम कैसे लगाए? तुम मुर्दार होकर मरदू अपने एक बेटे के लिए दूसरे बेटे को बददुआएँ दे रहे थे। उनके अकब में सोफे पे बैठी हसीना बेगम के होंठ मकफिल थे, आँखें खामोश चुप, जैसे उनमें कभी पानी आया ही ना हो। अल्लाह तुम्हें बख्त में ज़िल्लत लिखे। शम्स उन्होंने आँखें मूंद ली। आज के बाद हेवन जाने वाली हर ट्रक, हर गाड़ी की चेकिंग होगी और सबसे बड़ी बात, मैं हेवन को यहाँ से शिफ्ट करूँगा। ये माहौल, ये जगह अब उन बच्चों के लिए दुरुस्त नहीं है। मैं इन बच्चों को उस घुटन से निकाल कर शहर के एक पुरसकून हिस्से में ले जाऊँगा। अपने भाई के तमाम गुनाहों और गलतियों के लिए एक बार फिर माफ़ी चाहूँगा। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। वो उठ खड़ा हुआ, लेकिन वो मुल्क को चंद नए हैश टैग और चंद टॉक शोज़ को एक नए मौजू देकर जा रहा था। वो हाले सुल्तान हसर और उमर की ज़िंदगी में एक नया भौंचाल ले आया था। उसकी शक्ल उस कीमत उस वक्त इतनी मकरूह थी कि देखने का जी नहीं चाहता था। मेरे बाबा ऐसे नहीं थे, हजूम से कहते हुए उसकी आँखें गुलाबी थी, गला दुख रहा था, लेकिन वो रो नहीं सकती थी। वो कैसे उन बेहिस लोगों के आगे रोती? लड़के अब उसकी वीडियो बना रहे थे, वो एक एक से लड़ रही थी, उनके हाथों से मोबाइल छीन रही थी, वहाँ से निकलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन आज शायद ये दुनिया का सबसे मुश्किल काम था। मारे बेबसी के उसकी आँखें भीग रही थी। लड़के लड़कियाँ अब करीब आते जा रहे थे, घेरा तंग हो रहा था, वो किसी अछूत की तरह उन्हें खुद से हटा रही थी। मायनी खेज बातें, मकरूह कह के घटिया लम्स और इन सब के दरमियान एक शख्स आया था। वो जो कहता था वो दुनिया है, वो वाकई दुनिया था।
उसके भारी जिसामत वाले गार्ड लोगों के दरमियान रास्ता बना रहे थे और वो उनके बीच से गुजर कर हाले के करीब आ रहा था। यकदम सारी आवाज़ें बंद हो गईं। जुमले कसते लोग खामोश नज़र आने लगे। हर आवाज़, हर जुमला बेमायनी हो गया। एक आवाज़ थी जो सुकून की तरह दिल में उतर रही थी। सारी दुनिया भी अगर तुम्हें छोड़ दे तो हारून शाहिद वो वाहिद आदमी होगा जो तुम्हारे साथ होगा। वो साथ था, वो वाकई सारी दुनिया के छोड़ने पे साथ था। उसने बुत हुई हाले का हाथ पकड़ा। उसके गार्ड्स ने उन दोनों के दरमियान घेरा बना लिया। वो उसे लिए उस हजूम में से गुजर रहा था। उसके टूटे हुए बाजू में रश के बाइस कई कोनियाँ, कई धिक्के लगे थे, लेकिन वो उसका हाथ पकड़े बस उस हजूम, उस ज़िल्लत से निकाल रहा था। हाले सुल्तान नम आँखों और साकिन हुए वजूद के साथ उसके साथ चलती जा रही थी। ज़िंदगी में आपके पास एक हारून शाहिद होना चाहिए जो सारी दुनिया के छोड़ देने भी आपके साथ खड़ा हो सके। मुल्क भर में एक हलचल सी मच गई थी। कई नामवर सियासतदान, कई उमरा और मुल्क का हर इंसान इंस्टाग्राम और ट्विटर पे बयान देता नज़र आ रहा था। Hash tag shame on you Meraj Sultan सारे मुल्क में गर्दिश कर रहा था। ऐसे में कुछ लोग थे जो उनके हक में बयान दे रहे थे। ये वो लोग थे जिनका हेवन से मेराज सुल्तान से ताल्लुक़ था। हेवन के सारे पुराने स्टाफ को धिक्के देकर निकाला गया था। स्टाफ बदल गया था, लेकिन उमर की जगह वही थी। वो आज भी अकाउंटेंट था या शायद शम्स की एक यकीन दहानी थी कि वो उमर पे एतबार करता है। उमर हयात का बंगला अंधेरे में डूबा हुआ था। कोई बत्ती आज रोशन नहीं थी। वो सफ़ेद ड्रेस शर्ट में मलबूस अपने कमरे में अंधेरा किए बैठा था। बाजू घुटनों से लपेटे बजते फ़ोन से बेनियाज। हारा हुआ कमज़ोर उमर, ये वो उमर नहीं था। लैल के फ्लैट की हालत अबतर थी। कांच के टुकड़े जूं के तू पड़े थे। उसके छोटे बाल बिखरे हुए थे। आंखें शिद्दत गुरिया से सुर्ख पड़ रही थी। लैपटॉप, मोबाइल सब ऑफ था। कोई काम हुआ ही नहीं था। वो ठंडे फर्श पे बैठी थी, साकित, गमज़दा। हसीना मेराज के कमरे में बेड पे अपनी माँ की गोद में लेटे हसन की आंखों में खौफ था। वो बेचैन डरा हुआ था। लोगों की हकारत ज़दा आवाज़, तस्हीक भरे जुमले अब भी कानों में पड़ रहे थे। उसका फ़ोन बज रहा था, शायद दोस्तों की कॉल्स थी। उसने हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाया और फिर पावर ऑफ कर दिया। मैं कॉलेज नहीं जाऊंगा अम्मा, मैं घर से बाहर नहीं जाऊंगा, प्लीज़ मुझे कहीं छुपा दें, प्लीज़ मैं कहीं नहीं जाना चाहता, किसी से बात नहीं करना चाहता। वो उनकी गोद में अपने सर को रखे खौफ से बुड़बुड़ा रहा था। नॉर्मल ज़िंदगी एक बार फिर कोई ख्वाब लग रही थी। उमर हयात ही के बंगले में अगर लॉन की तरफ आओ तो हाले सुल्तान घास पे लंबी लेटी थी। उसकी आंखों में आंसू थे, नाक सुर्ख थी और गला भारी। उसे लगा था वो सब फिक्स कर लेगी। उसे लगा था अब उसे अल्लाह से माफ़ी मांग कर एक नई ज़िंदगी शुरू करनी चाहिए। लेकिन ये क्या था? वो आदमी जिसने अल्लाह के लिए, जिसने उसके बंदों के लिए अपने बच्चों तक को पीछे कर दिया, वो आज एक ड्रग डीलर कहलाया जा रहा था। सारा मुल्क उस पर लानत भेज रहा था। उसकी शक्ल के पोस्टर जलाए जा रहे थे। नेकी के गले का तोक बन नेकी गले का तोक बन गई थी और अब उसी आदमी के ख़ानदान का गला घोंट रही थी। उसे लगा था आज के बाद वो कुछ नहीं कर सकेगी। इंतकाम, अपना हक, अपने पैरों पे खड़ा होना सब बेकार था, बेमायनी था।
अपने कमरे में बैठा हारून शाहिद उदास था, बेचैन था। यहाँ से वहाँ चक्कर काटते उसकी टांगें शल हो चुकी थीं। हाले की तकलीफ़, हसन का खौफ, लैल के आँसू, उमर का पीछे हट जाना सब बुरा लग रहा था, सब बुरा था। दोस्त, ख़ानदान, रिश्ते, उसके पास तो उन सब के नाम पे बस यही लोग थे। और वो आदमी जिसने उसके कातिल होने पर भी उसे कोई सज़ा नहीं दी, कोई तस्हीक भरा जुमला नहीं कहा, उस आदमी के किरदार पे कीचड़ उछाली जा रही थी। कमरे में रखे कैनोस पे कई पेंटिंग्स अधूरी थी। घनश्याम दास का सिक्योरिटी उसे कई कॉल्स कर चुका था, लेकिन सारी दुनिया बेकार थी। अगर हाले उदास थी, वो थक कर बेड पर गिर गया। एक आर्टिस्ट के पास करने को कुछ नहीं था। कमरे में बैठा उमर, फर्श पे बैठी लैल, घास पे बैठी हाले सुल्तान और अधूरी पेंटिंग्स को नज़रअंदाज करता हारून, सब उदास थे, गमज़दा थे, शौक थे। उन सबको अपने लिए किसी न किसी मसीहा के आने का इंतज़ार था। क्या उनके लिए कोई मसीहा आएगा? सुल्तान मंजिल का लाउंज का माहौल उस वक्त हल्का फुल्का था। सुबह वाली लिबास में मलबूस शम्स सुल्तान ने टाई की नाट ढीली कर रखी थी और सोफे पे टेक लगाए बैठा था। उसके साथ ही फरवा बैठी थी। टीवी पे चलती खबरों से मेराज सुल्तान को मिलती जिल्लत से महसूस होती। मेहरमा वहाँ नहीं थी, वो यूसुफ सुल्तान के कमरे में थी। सफ़ीर अपने कमरे में बत्तियाँ बुझाए सोग में था। दफतल लाउंज के दहाने पे कोई आकर खड़ा हुआ। शम्स ने ज़रा की ज़रा नज़र उठाकर उसको देखा। वो अब तक कॉलेज की वर्दी में था, अलबत्ता आंखें सुर्ख सूजी हुई थीं। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? वो ज़ख्मी आवाज़ में पूछ रहा था। आप अच्छे से जानते थे वो सब कुछ एक इल्ज़ाम है। आप उस सब की तायद कैसे कर सकते हैं? वो आपके भाई थे। अपने भाई के साथ ऐसा कौन करता है? उसकी आवाज़ आखिर में फट पड़ी थी, बेबसी से, गम से या फिर गुस्से से। परवा ने एक बेजार नज़र उस पर डाली। शम्स बाजू सीने लपेटे सीधा हो बैठा। तुम्हारा बाप करप्ट था, ड्रग डीलर था। उसकी वजह से कई लोगों ने अपनी जान खोई है और कई लोगों ने अपने अजीज़ खोए हैं। अगर तुम चाहते हो कि मैं उन पर लगने वाले उस कीचड़ से पाँव बचा कर गुजर जाता तो मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं तुम्हारे बाप की तरह करप्ट और घटिया नहीं हूँ। मेरे बाप के बारे में इस तरह मत बोलें। वो पूरी तरह से धाड़ा। आवाज़ सुनकर हसीना अपने कमरे से निकल आई थी। महर भी शोर शराबे का सुनकर उसी तरफ आ रही थी। यहाँ आकर हमारे सामने बकवास करने से बेहतर है कि कोई सबूत लाओ, फरवा ने हकारत से कहा। उस वक्त तुम्हारा बाप मुल्की नासूर के नाम पे ट्रेंड कर रहा है। अगर गैरत है तो जाओ, लोगों का मुंह बंद करो। वो अपनी जगह से उठाई थी और अब उसके सामने खड़ी थी। शम्स भी उसके पीछे खड़ा था। मेरे बाप से ज़्यादा घटिया आप हैं और इन इससे ज़्यादा वो बोल नहीं सका। शम्स के भारी हाथ का थप्पड़ उसके चौदह तबक रोशन कर गया था। वो अभी एक और थप्पड़ मारता जब उसका हाथ किसी ने पकड़ा था। शम्स ने गुस्से से भरी सुर्ख आंखों के साथ उसको देखा। वो हसीना थी, सुर्ख शेरनी जैसी आंखें चेहरे पे गज़ब लिए उसे देख रही थी और फिर अगले ही लम्हे उनका हाथ उठा था और शम्स के रुखसार पे छाप छोड़ गया। शम्स हक्का बक्का रह गया। उसके जिस्म में जैसे कोई जंबिश ही नहीं हुई थी।
फरवा तैश से आगे बढ़ी कि हसन को मार सके या धिक्का दे सके, लेकिन अगले ही लम्हे हसीना एक हसीना ने एक भारी थप्पड़ उसके गाल की जीनत बनाया। वो शेरनी की तरह खड़ी थी। हसन को अपने पीछे किए उसके सामने ढाल बनकर जैसे कोई उन्हें रोके तो उसकी माँ उसे रो रोए। जुर्रत कैसे हुई मेरे बच्चों पे हाथ उठाने की? वो गराई थी। अगर मेरे बच्चों को हाथ लगाया तो चीर दूंगी। मैं, मेरा शोहर मरा है, मैं अभी ज़िंदा हूँ। ये घर जितना तुम्हारा है उतना मेरा है। मेरे बच्चों को हाथ लगाने का सोचना भी नहीं। शम्स, वो उंगली उठाकर उन दोनों को देखते हुए कह रही थी, बल्कि कह क्या रही थी, धाड़ रही थी। शम्स, फरवा और उनके पीछे खड़ी महर सब साकिन थे, साकित थे। मैं आपको भी और इसी वक्त इस घर से निकाल सकता हूँ। तमीज़ से बात करें। जुर्रत कैसी हुई आपकी मुझ पे हाथ उठाने की? शम्स अभी तो शौक से निकला था, अभी तो सिर्फ थप्पड़ मारा है शम्स, अगली बार हाथ काट दूंगी। बल्कि इस हाथ को इसी वक्त काट देना चाहिए था जब ये हाथ मेरी बेटी पे उठा था, या फिर तब जब ये पहली बार मेरे बेटे पे उठा था। लेकिन अब भी देर नहीं हुई। एक एक को सड़क पे घसीटूंगी, चौराहे पे लटकाऊंगी। अगर किसी ने मेरे बच्चों को हाथ लगाया तो मैं एक एक की जान को आऊंगी। उनकी आवाज़ बुलंद थी, शेरनी की तरह, एक माँ की तरह। मामा आप अंदर चलें। महर ने उनको कंधों से थाम कर ले जाना चाहा, लेकिन हसीना ने बुरी तरह उसको खुद से दूर झटका। तुम आज या तो मेरी तरफ रहो या फिर अपने ससुराल की तरफ, मुझे अंदर ले जाकर मेरी आवाज़ मत दबाओ। उन्होंने तो गोया आज सबको हैरान करने की कसम खा रखी थी। फरवा और महर टकर टकर उनका चेहरा देखे गई। मामा मैं मैं क्या कह सकती हूँ, मैं न्यूट्रल हूँ, या आप लोगों का मसला है। मैं तुम न्यूट्रल नहीं, लालची और हरीस हो, तुम बेगैरत हो महरमा। और यहाँ सुल्तान मंजिल के मकीनों पे पूरा आसमान गिरा था। महरमा मारे शौक के दो कदम पीछे हुई। फरवा ने मुंह पे हाथ रख लिया। शम्स की ज़ुबान तालू से चिपक गई और हसन, वो तो पहले शौक से भी बाहर नहीं आया था। हसीना अब भी कह रही थी, मैंने तुम जैसी खुदगर्ज, लालची, हरीस और बेवकार औरत नहीं देखी। तुम न्यूट्रल नहीं हो, बेगैरत हो। जब तुम्हारी बहन पिट रही थी तुम तब भी यही थी, जब हसन मार खा रहा था तुम तब भी यही थी, और आज जब यहाँ मैं खड़ी होकर अपने बच्चों के लिए लड़ रही हूँ तुम आज भी बेगैरत हो। मामा मैं, उसने कुछ कहना चाहा। मामी, मामा नहीं मामी कहो। उन्होंने एक एक लफ्ज़ पे जोर दिया। आज तुमने मेरी तरबियत, मेरी परवरिश और मेरा प्यार हर एक का सिला जिस तरह दिया है, उसके बाद मुझे माँ मत कहो। मेरी अपनी बेटी है हाले सुल्तान, मेरी बेटी है। महर की आंखों से आज आंसू बह निकले थे। बाकी तमाम लोग साकित हुए उन्हें सुन रहे थे। नगीन ठीक कहती थी, सांपों के बिल से सांप निकलते हैं, तुम भी वैसा ही एक सांप हो। सांपों को दूध तब तक पिलाओ जब तक नुकसान न दें। जिस दिन उनका जहर जिस्म को सब्ज करने लगे उस दिन उनका सर कुचल देना चाहिए। तुम जैसी सांप के साथ तो पहले दिन ही यही होना चाहिए था। वो फंकार रही थी। महरमा शल थी, उसकी ज़ुबान गंग थी, हर लफ्ज़ जैसे मर गया था।
तुम मेरी बेटी को एक्सप्लॉइट करती रही, मेरी बेटी को हमेशा कमतर महसूस करवाती रही, लेकिन मैं खामोश रही। मैं अंधी नहीं थी महरमा, मुझे सब दिखता था, मैं बस गिल्टी थी और आज उन्होंने सुर्ख आंखों से उसकी भूरी आंखों में गाड़ दी। आज मैं गिल्टी भी नहीं हूँ। मेरे बच्चों की तरफ जो कोई भी आंख उठाकर देखेगा मैं आंखें नोच लूँगी, याद रखना। वो उंगली उठाकर वार्न करती हसन को अपने साथ लिए आगे बढ़ गई। और जब कोई माँ अपने बच्चों के लिए उठ खड़ी हो तो तुम्हें चाहिए कि उससे खौफ खाओ। सुल्तान मंजिल में कब्रों जैसा सन्नाटा छा गया था।